जिलनिया में लखापूर में स्कूल उवार जरजर, गिरी छथ बच्चे पंचात भावन में पढ़ने को मजबूर, शिक्षा विभाग के दावों की खुली पोल मद्यप्रदेश के मुख्यमंतिरी राज्य में सिक्षा विवस्ताओं को सरलेवन सुगम बनाने के उद्देश से, करोडों की लागत से, सेकडों सीम राइस स्कूल निर्मान कर रही है और दावे कर रही है कि महां हर गरिप का बच्चा मुफ्त में हाइटेक सिक्षा गरहन करेगा वही उनके इन दावों को खोकला कर देने वाले बाक्या खरगोन के आधिवासी बहुल या जन्पत पंचाथ जिन्या में सामने आ रहा है जन्पत के लखापुर गाओं में स्थित मिडिल स्कूल की हालत काफी दयनी है यहां बच्चे टपकती छट में घुटने तक पानी के बीच पढ़ने को मजबूर है कुछी दिन पहले ही यहां स्कूल की छट भर भरानकर गिर गई गनिमत रही की बच्चे बाल-बाल बच गए यहां के अध्यापकों के अनुसार वे कई बार जन्पत के बी-ार्ची का ओगत करा चुके है मगर अभी तक कोई भी जिम्मेदार मोका इस्तालपा नहीं पहुचा वे किसी बड़े हाथ से का इंतजार कर रहे हो इस्कुल की खस्ता हालत देखकर यहां के ग्रामिनों में भारी रोशे ग्राम के सरपंच के ग्राम पंचायत भवन में इस्कुल संचालित करने के लिद्देश से अध्यापकों के सुपूर्दो कर दिया है यहां के ग्राम वा प्रधान ग्रामिनों का और स्कूल के बाली का हो के क्या मांगे पानी खाली करना पड़ता था क्या नाम है अब जिससे शर्पन जीत के आया था जैसे मैं इसका पहले मतले फोटो लिया और फोटो लेके बियार्शी अपिस में लेटर लेके और बियार्शी अपिस को सर को देके आया हूँ अच्छा ठीक है उन्होंने अभी तब कुछ कारव पर उसके बाद में आर्श से पंगाज पहले बियार्शी सर को और वापस जाके पता लिया कि सर क्या हुआ तो सर ने बोले कि सर बोले वो आगे से टार्गेट है बोले आगे से आएगा तो हम तो आपको कर देंगे नहीं तो जिसे भी हमने देखा है कि यहां पे च्छत भी जानमाला खत्रा भी है और पानी भी भर रहा है तो आप तो जन प्रतिनीती है आपने और गया यूद्धिस्तर प्रयाश के या बस ब्यार्थिता की सिमित रहा है अपन को बच्छों की गोश्चा ने देखते हुए यह गिर जाएगा इससलिए हमने पंचायत की चाबी क्या नाव है अपका सुरुपा लोहरा तर पंच यहां है अपनाला पार की पलपल की खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारा चेनल डिजियाना न्यूज निमार को सब्क्राइब जरूर करें